बिल्कुल बाज़ार जैसी बत्ती हम घर पर आसानी से कैसे बना सकते हैं। देखिए दोस्तों, जैसे कि दीपावली नज़दीक आती है तो सब लोग बाज़ार से दिए और बाती खरीदने के लिए जाते हैं। अब देखिए, अगर आपको पता हो कि घर पर आसानी से हम बाती बना सकते हैं एकदम बाज़ार के जैसे, तो आपको बिल्कुल भी पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस थोड़ा सा टाइम लगेगा और आप ढेरों बत्तियाँ बना सकते हैं आसानी से। तो सबसे पहले दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको पंचमुखी बाती बनाकर दिखा रही हूँ। अब देखिए, पंचमुखी बाती बनाने के लिए हमने थोड़ा सा रुई लिया है और इसको इस तरह से करके दो कोने बना के पांच बत्तियों को एक साथ जोड़ दिया है, तो ये पंचमुखी बाती बनकर तैयार हो गई है। कभी कदार होता है कि पंचमुखी बाती हमें पूजा पाठ में जलाने की आवश्यकता पड़ती है, तो हम ऐसे घर पर बना सकते हैं। इसके बाद आपको मैं बताने वाली हूँ कि छोटी जो गोल वाली बत्ती होती है ये कैसे आप बनाएंगे। बहुत लोगों को नहीं पता होता है, बाज़ार से ही ख़रीद लेते हैं। तो चलिए देखिए, यहाँ पर मैंने थोड़ा सा रुई लिया है, आपको भी इसी तरह से रुई लेकर ही बनाना है जो एकदम कॉटन साफ़ सुथरी हो। तो आप बाज़ार से ले आइए अगर आपके पास नहीं है तो। तो इस तरह से आप बैठ जाएंगे बनाने के लिए ना, तो ढेरों बत्ती घंटों नहीं लगेंगी, आपको मिनटों में ही बन जाएंगी। तो देखिए, थोड़ा सा कॉटन लेना है और इस तरह पकड़ के इसको थोड़ा सा अंगूठे और उंगली के बीच में रगड़ देना है। तो देखिए, इसकी नोक बन जाएगी। जब इसकी नोक बन जाएगी तो देखिए, नोक ना आप लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि ये ढीली पड़ जाएगी अगर हम इसमें तेल डालेंगे तो। तो आपको क्या करना है, थोड़ा सा आप कच्चा दूध ले लीजिए, इसमें थोड़ा सा रोली डाल दें। रोली नहीं है अगर आपके पास तो थोड़ा इसमें बेसन डाल सकते हैं। तो आपने देखा होगा लाल, पीली, हरी रंग की जो फूल बत्ती मिलती है बाज़ार में, बिल्कुल वैसे ही ये बन जाती है। यहाँ पर मैंने छोटी छोटी सी बत्तियाँ बनाई हैं क्योंकि हमको डेली में यूज़ करना है, यानी डेली में हम इसको जलाएंगे पूजा के जगह पर। तो बहुत बड़ी बत्ती होती है ना, बहुत जल्दी से जल जाती है और ज़्यादा तेल भी उसमें, घी भी बहुत ज़्यादा लगता है। तो छोटी छोटी बत्तियाँ देखने में काफ़ी अच्छी लगती हैं, आराम से बढ़िया से जलती भी हैं। अब देखिए, इस तरह से हमने सारी बत्तियों को बना लिया है और इसके बाद हम थोड़ा सा ले रहे हैं घी। घी को गर्म कर लेंगे। इसके बाद देखिए, यहाँ पर मैंने लिया है खाली दवाई का पैकेट, जो पत्ता होता है फेंक देते हैं लोग। तो देखिए, इस तरह से लेना है। अगर आपको ढेर सारी बत्ती बनानी है, थोड़ा बड़ा पत्ता ले लीजिए या फिर दो तीन करके आप ले सकते हैं। तो एक और मैंने इस तरह से ले लिया है। तो इसमें थोड़ा सा साइज़ लंबा था, लेकिन इसमें भी अच्छे से बन जाती हैं।
इसके बाद इस तरह से हम घी में बत्ती को डुबोकर और इसमें रख देंगे। आप सोच रहे होंगे कि इसमें रखने से क्या फ़ायदा होगा। देखिए, इसमें हम रख के फिर रखेंगे इसको फ्रीज में। पहले सारी बत्तियों को इसमें सेट कर ले रहे हैं, तो आपको फिर घी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अलग से। जब आप बत्ती जलाते हैं तो घी डालते हैं और बाती रखते हैं, तो ऐसा नहीं करना होगा। बस आप सारी बत्तियों को ऐसे सेट कर लें और आप फ्रीज में रख दें, जम जाएगी जब इसका घी, तो आराम से आप एक एक करके निकाल कर मन चाहे सुबह शाम अपना आरती के लिए ये बत्तियों को ले सकते हैं। इसके बाद देखिए थोड़ा सा हमने घी में कपूर भी डाल दिया है। कपूर की खुशबू बहुत अच्छी होती है, तो आप पूरे में भी डाल सकते हैं या फिर आप थोड़ा सा बना के देख लीजिए, अच्छा लगे तो आप हमेशा भी बना सकते हैं। अब देखिए बत्तियों को मैंने रख दिया है ठंडा होने के लिए और इस तरफ मैं बनाने वाली हूँ। जो हमारे पास इस तरह से कोई भी पुराना ढक्कन पड़ा हो तो आप वो ले लीजिए। और इसके बाद में घर में छोटे-छोटे से टुकड़े पड़े रहते हैं मोमबत्ती के, तो अगर आपके पास नहीं है छोटे टुकड़े तो आप पाँच रुपए की दस रुपए की ख़रीद सकते हैं मोमबत्ती। इसके बाद में आप ढेर सारी मोमबत्ती दिए बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो देखिए ये मैंने एक ढक्कन लिया है और ढक्कन में अंदर के साइड थोड़ा सा तेल लगा दिया है। इसके बाद देखिए यहाँ पर मेरे पास जो है इस दिए में छोटी-छोटी सी कैंडल रखी हुई थी, तो इसको मैं गरम कर ले रही हूँ गैस पर। अगर हम दिए में गरम करते हैं मोम तो जो है ये ना अच्छे से गर्म हो जाता है, और मिट्टी का दिया है तो ये काफ़ी टाइम तक गर्म रहता है, जिससे मोम जल्दी से ठंडा नहीं होगा। अगर स्टील के बर्तन में हम गर्म करेंगे मोम तो स्टील का बर्तन भी थोड़ी देर के लिए बहुत गंदा हो जाता है, साफ़ करने में दिक्कत होती है, और ये दिया है ना तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। अब इसके बाद देखिए हमने छोटा सा दवाई का ढक्कन लिया है, बच्चों को जो दवा पिलाते हैं तो उसमें का ढक्कन निकलता है। तो इसी तरह से मैंने एक दो इकट्ठे कर लिए हैं और मेरे पास नहीं था तो मैंने यहाँ पर दो ही बनाया है। और इसके बाद देखिए जो मैंने बड़ा वाला ढक्कन लिया है इसमें मैं रख रही हूँ धागा, कच्चा सूत जो होता है मोमबत्ती में वही है। अगर आपके पास धागा नहीं है तो आप थोड़ा सा कॉटन से लंबी वाली बत्ती बनाकर इस तरह से रख देंगे तो ये आसानी से जलने के लिए बढ़िया से बन जाएगी मोमबत्ती। और इसका जो धागा है बीच में ही रहे, इसलिए मैंने यहाँ पर एक चिमटी रख दिया है। अब इसको हम रखेंगे फ्रीज में ताकि ये भी अच्छे से सेट हो जाए।
इसके बाद देखिए यहाँ पर ये हमारी बत्ती बनकर तैयार हो चुकी हैं सारी। अब इनको निकाल लेंगे और देखिए आप इन बत्तियों को बाहर नहीं रख सकते हैं। गर्मी के समय में ये जो घी है इसमें हमने डाला है, ये सारा का सारा वापस से वैसे ही पिघल जाएगा। तो आप इसको किसी भी बर्तन में, छोटा सा कंटेनर है, आप उसमें रख के फ्रीज में रख दीजिए। हमेशा आपको इस तरह से बत्तियाँ बनी रखी रहेंगी। ये देखिए, अब इनको निकाल कर हम रख लेंगे आराम से जलाने के लिए, बहुत आसानी होगी। दोबारा से इन पैकेट को यूज में ले सकते हैं अगर आपको बनाना है तो। इसके बाद देखिए जो ढक्कन में हमने बनाया था छोटा सा दीपक, अब हम इसको जला ले रहे हैं। देखिए बहुत आसान तरीके से जल जाता है और इसको हम रखेंगे पानी में। कितना अच्छे से जल रहा है। ऐसे करके आप ढेर सारे दिए बना सकते हैं घर पर और सजा सकते हैं अपने घर को। ऐसा नहीं, ये पूजा पाठ में तो आप नहीं ले सकते हैं इनका यूज़, लेकिन आप अपने घर को सजाने के लिए बना सकते हैं। तो इस तरह से आप पानी में ये छोटे-छोटे से दिए बनाकर तैराइए और अपने घर को चमकाइए, बहुत ही अच्छा लगता है। कोई बड़ा बर्तन लेंगे और उसमें तीन चार पाँच दिए अगर ऐसे करके डाल देंगे तो देखने में बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पर मैंने लाइट बंद करके इसका थोड़ा सा मैं पिक्चर ली हूँ तो देखने में अच्छा लग रहा है। अब देखिए यहाँ पर इस तरह से कितना सुंदर लग रहा है। अब थोड़ा सा पानी में हम छोटी-छोटी सी पॉलीथीन, चमकीली पॉलीथीन काट के डाल दे रहे हैं। इसके बाद थोड़ी सी हमने यहाँ पर ग्लिटर इस तरह से पानी पर छिड़क दिया है, जिससे पानी एकदम चमकदार हो जाए। तो इस तरह से आप फैंसी दिए बना सकते हैं घर पर आसानी से, कोई भी झंझट करने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरह से आपको बाज़ार से भी मिलेंगे। और ये जो मैंने कांच की कटोरी ली है, ये तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। अब ये आप देखिए, मैंने इसको जब सफ़ेद जगह पर रखा, यानी अगर आपके घर में सफ़ेद फर्श है तो आप इस तरह से रखेंगे ना, चारों तरफ पूरा डिज़ाइन बन जाता है, देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। ये देखिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका पूरा जैसा लग रहा है ना, जादू हो गया, कितना अच्छा लग रहा है। ऊपर तो आप दीपक जला ही रहे हैं, लेकिन साथ में नीचे भी उजाला पूरा एकदम लाइट आ रहा है। तो बहुत ही सुंदर सा ये दीपक बनेगा। आप एक बार ज़रूर इसे बना के अपने घर में रखिएगा। मुझे काफ़ी अच्छा लगा जब मैंने इसे बना के रखा था।
इसके बाद देखिए ये हमने जो छोटी सी कैंडल बनाई बनाई थी, इसे भी हम इस तरह से सजा सकते हैं। और कैंडल के जहाँ पर आप रख रहे हैं ना, वहाँ पर थोड़ा सा पानी डाल के रखेंगे तो जो भी कैंडल गलेगी वो फर्श पे नहीं लगने वाली है।